Hello friends, मैं प्रमीला आज आपके लिए कुछ इतने अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जिससे आपकी लाइफ बहुत ही इजी हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टिप नंबर वन है, ये मैंने लिया है सैंड पेपर। इसको मैंने एक इंच चौड़ा काट लिया है और स्टेपलर की हेल्प से मैं इन टुकड़ों को आपस में जॉइन करके एक सर्कल सा बना लूँगी। अब मैं ये क्यों कर रही हूँ, हम सभी के घर में हम लोग चाकू, छुरी और कैंची को यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद जो है उनकी धार जो है <coughs> कम हो जाती है। तो इसके लिए हमको करना क्या है, एक घर पे ही हम चाकू, छुरी, सीज़र को शार्प करने की एक मशीन बना रहे हैं। तो ये देखिए सिलाई मशीन है, उसके चरखे में मैंने जो वो सैंड पेपर को काट के बनाया था वो उसके चारों तरफ लगा दिया है उसके चरखे पे, और ये मेरी घर पे ही हैंडमेड चाकू, छुरी, कैंची को शार्प करने की मशीन रेडी हो गई है। बस अब हम इसको घुमाते जाएंगे और हमारे चाकू छुरी एकदम से बढ़िया से कैंची जो है शार्प मेरी हो रही है, सारी जंक जो है बहुत ईजिली निकल रही है। अगर आपके घर में मशीन ना हो तो आप इस तरह से डायरेक्ट भी उसको आप सैंड पेपर को अपने चाकू, छुरी या कैंची पे रगड़ सकते हैं। ये बहुत अच्छे से, ये देखिए पूरी जंक ये साफ़ कर देता है। तो जब तक मैं ये करती हूँ फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका या मेरा एक पैसा भी नहीं जाता है। ये देखिए मेरी कैंची काफ़ी हद तक सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक जो है शार्प हो गई है। अभी मैं इसे और करूँगी। ये देखिए जहाँ जहाँ पर मेरा नहीं हुआ है वहाँ वहाँ पर ये जितना आपको सैंड पेपर में ब्लैक दिख रहा है उतना ये मेरा इसमें जंक लगा। तो टिप नंबर टू है, अक्सर हम अपने जो ये सुई धागे के डब्बे होते हैं इसमें सुई रख देते हैं और सुई ढूंढना हम लोगों के लिए एक महाभारत हो जाता है। तो इसके लिए बहुत इजी ट्रिक लेके आई हूँ आज। आपको लेना है एक मैग्नेट चुंबक का टुकड़ा, वो उसमें डाल देना है और अपने सुई धागे को, डब्बे को थोड़ा सा आपनो, आपको शेक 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 करना है। और जब आप खोलेंगे तो ये देखिए सारी सुइयाँ जो हैं इसमें अच्छे से आ गई हैं। अब आपकी मर्ज़ी है, आप इसको ऐसे ही इसमें रख सकते हैं। ये देखिए हमेशा आपको जो है मिल जाएंगी बड़े आराम से। या आप क्या कर सकते हैं, इस तरह माचिस की खाली डब्बियाँ सभी के घरों में होती हैं, माचिस की खाली डिब्बी में आप अपनी सुइयों को आराम से रख सकते हैं। ये बड़े इजीली आपको मिल भी जाएंगी। या फिर चुंबक का टुकड़ा भी आप इसी में रख दीजिए, फिर तो आपका काम और भी ईजी हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बताती हूँ सुइयों को स्टोर करने के लिए। इस तरह एक खाली पेन ले लीजिए, उसका रिफ़िल हटा लीजिए। रिफ़िल हटाएंगे आप तो उसके अंदर जो स्पेस अब बन गया है वो आपका काम करेगा एक सुई धागे के बॉक्स का। ये देखिए इसमें मैंने सारी जो सुइयां हैं वो डाल दी हैं, रिफ़िल इसका हट के हटा दिया है मैंने, वो खाली हो गया था एक्चुअली। और बस जब भी आपको सुइयां चाहिए हो तो आगे से कैप खोली और इस तरह से सुई बड़े आराम से निकालिए। ये देखिए इसको आप आराम से अपने सुई धागे के डब्बे में रख सकते हैं। माचिस वाला या पेन वाला जो भी पसंद आए उसे आप यूज़ कर सकते हैं। टिप नंबर थ्री है, हम सभी के घरों में जो ये धागे वाली रील होती हैं, अक्सर ये इस तरह खुल जाती हैं और सारे धागे आपस में उलझ जाते हैं, इससे धागों का भी बहुत वेस्टेज होता है। तो इसके लिए मैं एक बहुत अच्छी ट्रिक लेके आई हूँ। आप लीजिए धागे की रील, ये देखिए, उसके ऊपर इस तरह से दो कट लगाइए, आमने सामने पे एक कट, दो कट, और बस उसमें अपना धागे का जो एंड है वो फंसा दीजिए। इससे आपके धागे का एंड जो है वो उसमें सिक्योर हो गया है, वो बिल्कुल नहीं खुलेगा। मैं फिर से आपको करके दिखाती हूँ, एक, दो, दो कट आपको लगाने हैं बिल्कुल आमने सामने पे, और बस इसमें अपने धागे को फंसा देना है और आपका धागा जो है बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। मैं हमेशा ऐसे ही करती। तो अब बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। टिप नंबर फोर है, हम सभी के घरों में हम इस तरह से सुई धागा यूज़ करते ही हैं, लेकिन सुई में धागा डालना अपने आप में एक बहुत बड़ा काम हो जाता है, स्पेशली अगर घर के बड़े बुज़ुर्गों की बात हो, उनकी आईसाइट कुछ टाइम में वीक हो जाती हैं। तो उसके लिए मैंने कई वीडियो और भी लाई हैं अपने चैनल में, सुई में धागे डालने की बहुत इजी इजी ट्रिक, कुछ होममेड मशीन्स भी बनाई हैं मैंने, लेकिन आज मैं आपके लिए उससे भी बहुत ज़्यादा इजी ट्रिक लेके आई हूँ। हम सभी के घर में इस तरह नेल पेंट या फेविकॉल होता ही है। तो आपको क्या करना है, धागे के एंड में जो हमने धागा लिया, धागे के सबसे स्टार्टिंग वाले एंड में थोड़ा सा नेल पेंट लगा लीजिए, ये देखिए, और उसको ऐसे हैंड से थोड़ा रब कर लीजिए, थोड़ा सा पतला कर लीजिए। जैसे ही ये नेल पेंट सूखेगा, ये देखिए आप जब अब इससे, क्योंकि ये एकदम से थिक हो गया है, शार्प हो गया है, अब ये सुई के अंदर बहुत ही इजीली जाएगा, बहुत ही इजीली, ये यूँ मुड़ेगा वुड़ेगा नहीं। सेम काम हमारा फेविकॉल भी करेगा। थोड़ा सा फेविकॉल लें और उसके धागे के एंड पे और इस तरह दोनों फिंगर से उसे हल्का सा रब कर लीजिए, बस एक दो सेकेंड में वो सूख जाएगा। और बस अब आप जब इसमें पिरोएंगे तो आप देखेंगे ये कितने इजीली आपका इसके अंदर चला गया है। तो अब चलते हैं टिप नंबर फाइव की तरफ।
सुई में धागा डालना हम सभी के लिए एक महाभारत का युद्ध हो जाता है कई बार, तो आज मैं उसी का सॉल्यूशन आपके लिए लेके आई हूँ। आपको लेना है एक बिजली का तार, जी हाँ, एक दो इंच का बिजली का तार काटें, उसे अच्छे से छील लें चाकू की हेल्प से और इस तरह से उसके अंदर से छोटे-छोटे तार निकल आएंगे। एक पतला, सबसे पतला वाला तार आपको लेना है। एक खाली पेन लीजिए, उसका रिफिल फेंक दीजिए और इस तार को इस तरह मोड़ के जो उसके आगे नोज़ल है उस पर इस तरह से उसे घुसा के उसको एंड को ऐसे बाहर निकाल के अब बस पेन को फिर से बंद कर दीजिए। तो ये आपकी एक धागा घुसाने की मशीन बन गई है। अब आपको क्या करना है, जो ये तार आगे है सबसे पहले हम इसमें अपनी सुई डालेंगे। ये देखिए सबसे पतली वाली मैंने सुई उठाई है, सबसे बारीक तुरपन वाली। ये मैंने पहले उस तार में सुई डाल दी और अब मैं उस तार को, उसका तार का मुंह खोलूंगी इस तरह से और उसमें धागा डाल दूंगी। ये धागा डाला मैंने और अब सुई को धागे की तरफ खींचूंगी और ये देखिए धागा डल गया सुई में।
सेम वे में मैं आपको फिर से करके दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी टिप सबसे ज़्यादा पसंद आई। Okay friends, bye bye.